आप सभी किसान भाइयों का मेरे YouTube channel agriculture tech and innovation प्रगतिशील किसान में स्वागत है। मैं हूं पीएस भाटी और इस चैनल के माध्यम से मैं आपको किसानों के हित में कृषि संबंधी योजनाओं, जानकारियों को आसान भाषा में बताने का प्रयास कर रहा हूं, जिसमें मुझे आशा है कि आपका सहयोग और सपोर्ट मुझे मिलेगा। इसी उम्मीद में मैं आपसे निवेदन करता हूं कि इस वीडियो को पूरा देखें, लाइक और सब्सक्राइब करें। आज के वीडियो में मैं जैविक खेती पर बात करूंगा, क्योंकि बजट वर्ष 2020-21 में माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने किसानों को निःशुल्क बायो फर्टिलाइजर्स और बायो एजेंट वितरण करने की घोषणा की थी, जिसको लेकर के अभी कृषि विभाग हरकत में है और किसानों को निःशुल्क बायो फर्टिलाइजर्स और बायो एजेंट वितरण करने की तैयारी कर रहा है। बायो फर्टिलाइजर्स और बायो एजेंट क्या होते हैं, इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। बायो फर्टिलाइजर्स एवं बायो एजेंट निःशुल्क वितरण में उन किसानों को प्राथमिकता देने की बात कही गई है जो जैविक खेती को बढ़ावा दे रहे हैं। इसी वजह से हमने आज के वीडियो को जैविक खेती के मध्य केंद्रित रखा है। जैविक खेती से आप क्या समझते हैं? जैविक खेती यानी कि ऑर्गेनिक organic farming. अगर इसे आसान भाषा में समझें तो किसान भाइयों, रासायनिक उर्वरक, फफूंदनाशी, कीटनाशी जो कि फैक्ट्री एवं कारखानों में तैयार होके आते हैं और बाजार से खरीद के किसान अपने खेतों में उसे काम में लेते हैं। ये काम नहीं करते हुए भूमि री उर्वरा शक्ति बढ़ाने वास्ते अपन हरी खाद, कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट और गोबरी खाद रो प्रयोग करो और फसल चक्र अपनाओ। इन्हीं आपे जैविक खेती या ऑर्गेनिक खेती कहो। जैविक खेती और ऑर्गेनिक खेती रा कई फायदा हैं, जिनमें कुछ फायदा मैं आपने बताऊं। उर्वरा शक्ति, अपने जो मृदा री उर्वरा शक्ति है उनने मोने इजाफो हुए है। सिंचाई रे अंतराल में बढ़ोतरी हुए, रासायनिक उर्वरकों रे माते अपनी निर्भरता कम हुए, उत्पादन लागत में कमी आवे है और उत्पादन में वृद्धि होती है। जैविक उत्पादों री मांग घरेलू बाजार और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बढ़ने के कारण किसानों री लाग आय में वृद्धि होती है और जल धारण करने की क्षमता में वृद्धि होवे है। तो किसान भाइयों, आज के दौर में किसानों का ज़्यादातर उद्देश्य रहता है कि वो अपने मृदा से ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन प्राप्त करें। इसके लिए वो अंधाधुंध रासायनिक उर्वरक, कीटनाशी और खरपतवार नाशी का उपयोग करते हैं। तो उन्होंने वो ठा नहीं है कि इन इन खादों रो प्रयोग करने वजह मृदा रो स्वास्थ्य तेजी गिर रियो है और पर्यावरण प्रदूषित हुए और साथ ही किसानों रो खुद रो स्वास्थ्य भी दाव माते लागे और मानव स्वास्थ्य ने नुकसान पहुंच रियो है। इन वास्ते ज़रूरी है सा कि हमें जैविक खेती अपनानी चाहिए और गर्मियों में खेतों की गहरी जुताई करनी चाहिए और रासायनिक उर्वरकों रे उर्वरकों रे स्थान माते गोबर री खाद रो प्रयोग करनो है। बीजों रो ट्राइकोडर्मा फफूंद उपचारित करनो है। कीट एवं रोगों की रोकथाम रे वास्ते प्रकाश पास, नीम कीटनाशी, मित्र कीटनाशी, गोमूत्र से तैयार जैविक काढ़े रो उपयोग करनो है। खरपतवार नियंत्रण वास्ते समय समय माते निराई गुड़ाई करतो रहनो है। अधिक जानकारी प्राप्त करने वास्ते अपने क्षेत्र के कृषि पर्यवेक्षक और ब्लॉक स्तर माते सहायक कृषि अधिकारियों संपर्क करो। किसान सेवा कॉल सेंटर में भी आप कॉल करने जानकारी ले सको। किसान कॉल सेंटर का नंबर है अठारह सौ एक सौ अस्सी और पंद्रह सौ इक्यावन। आप सभी ने वीडियो देखने वास्ते बहुत बहुत धन्यवाद।